लेक्चर। और आज मैं सेंटर ऑफ मास का जो मोशन है उस पर कुछ अच्छे प्रॉब्लम डिस्कस करने वाले हैं। बेसिकली ऐसे प्रॉब्लम जेईई एडवांस में पूछे गए हैं और मैं उनको डिस्कस कर देता हूं। मैं आपको शॉर्टकट आइडिया बता दे रहा हूं, इससे पहले ही हम कॉन्सेप्ट डिस्कस कर चुके थे, तो उसी कॉन्सेप्ट को आगे बढ़ाते हैं और वो वीडियो आप देख लेना अच्छे से, तभी आपको समझ में आएगा। चलो, ये 10 kg boy standing 40 kg boat. अब जो बॉय है वो खुद 10 kg का है, 40 kg boat पे है। ये जो है बोट है, उस खुद बोट की जो वेट है वो 40 kg है, ठीक। और जो बॉय है वो खुद यहाँ पर है, ठीक है, और खुद 10 kg का है, 10 kg का बॉय, 10 kg boy है, 40 kg boat है, और वो जो बैंक से 20 मीटर डिस्टेंस पर जो बॉय है वो एक्चुअली 20 मीटर के डिस्टेंस पर यहाँ से है। This boy is at 20 metre, ये यहाँ से 20 मीटर के डिस्टेंस पर एग्जिस्ट कर रहा है। Boy is at 20 metre distance, ठीक है, क्लियर है। और यहाँ बोट पानी में ही होती है, तो ये हुआ क्या कि ये बॉय जो है चलेगा 8 metre toward the boat of the shore. ये बैंक है, किनारा है, शोर है, बैंक है। अब जो आदमी है, जो ये बॉय है, वो 8 मीटर इधर आ गया यार, ठीक है। तो अगर 8 मीटर इधर आया तो बोट किधर डिस्प्लेस हुआ, and how far is from the shore. अब एक्चुअली में जो है जब ये बोट इधर आया, ठीक है, तो जब ये आदमी बॉय इधर आया तो बोट इधर कहीं डिस्प्लेस हो गया होगा। चलो उसको हम लोग निकाल लेते हैं पहले। ये जो है this is the boy, मान लो 8 मीटर यहाँ आ गया। थोड़ा सा मैं इधर बनाता हूँ। This boy is come 8 metre here, मतलब ये पहले यहाँ था, ये 8 मीटर इधर डिस्प्लेस हो गया। टोटल डिस्टेंस पहले से ही 20 मीटर दिया हुआ था कि बैंक से इनिशियल जो डिस्टेंस था वो 20 मीटर था। तो ये बोट मान लो x इधर डिस्प्लेस हो गया, वो हम लोगों को नहीं पता है, ठीक है, बाद में हम उसको कैलकुलेट करेंगे। हमारा फाइनल टारगेट है इसका ये पोजीशन निकालना, this position ये हमें निकालना है। इनिशियली जो बॉय था वो यहाँ से 20 मीटर पे था, समझना ये जो डिस्टेंस है that is 20 metre, already question में गिवन है। Small d displacement of the boat and this is the displacement of the boat. समझना कितने सारे डिस्टेंसेज है। एक्चुअली 20 मीटर पे था, अभी भी 20 मीटर पे रहेगा, 8 मीटर आगे आ गया, यहाँ से आगे आया, पहले यहाँ था ना यार, तो यहाँ से आगे आ गया 8 मीटर, और ये जो बोट है वो डी डिस्प्लेसमेंट इधर हो गया होगा। और ये फाइनल एक्स की हमारा टारगेट है, एक्स का कैलकुलेशन करना। एक्स क्या है, final position of this boy from the bank, shore से फाइनल पोजीशन इस बॉय की हमें निकालनी है। तो उसके सर पे अभी भी उतना ही बाल रहेगा, ठीक है। चलो, तो हमें निकालनी है, कैलकुलेट करनी है। अब कैसे कैलकुलेट किया जाए ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए, जब मैं आपको एक आइडिया बताया था, एक ट्रिक बताया था कि इसको ले जाके स्मूथ सरफेस से हटा के इसको फिक्स सरफेस पे, रफ सरफेस पे रख दो और मान लो कि बोट फिक्स है। Displacement of centre of mass of boat, boat का सेंटर ऑफ मास डिस्प्लेसमेंट जो डी है वो कितना हुआ, बोट तो रेस्ट में है, बॉय कितने केजी का था, 10 केजी का बॉय था और वो 8 मीटर इधर आ गया और divided by summation of masses, summation of masses 10, 40 और 50 आ जाएगा, 50 0 मतलब 8 अपान 5, 5 मतलब 1.6 माइनस 1.6 मीटर इधर जो है सेंटर ऑफ मास डिस्प्लेस हुआ। तो बोट डिस्प्लेसमेंट में आपको हो जाएगा इधर की डायरेक्शन में आ जाएगा, सेंटर ऑफ मास इधर डिस्प्लेस हुआ है निगेटिव में, तो बोट इधर डिस्प्लेस हो जाएगा वो 1.6 होगा, मतलब जो डी आ जाएगा वो आ जाएगा 1.6, ये वाली डिस्टेंस 1.6 मतलब ये भी 1.6। ये बात आपको समझ में आ गया होगा। फाइनल अगर पोजीशन निकालना है तो अब देखो अब कुछ नहीं बचा, अब लॉजिक से हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा देख के। तो फाइनल पोजीशन जो x होगा, समझो x, ये x, तो ये x निकालने के लिए, ठीक है, ये x निकालने के लिए ये वाली डिस्टेंस 20 में से ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 8, ये वाली जो डिस्टेंस आ जाएगी this distance ये आ जाएगी 8 माइनस 1.6 माइनस 1.6 मतलब ये आ जाएगा 6.4, ठीक है ना, 6.4 7 और 6.4 ये वाला। तो अब ये वाला जो डिस्टेंस हमें पता चल गया और ये x निकालना हमें, तो ये यहाँ से 20 है, ये यहाँ से 20 है, ये 6.4 है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा 20x की वैल्यू 20 माइनस 6.13.6 मीटर आ जाएगा x का डिस्प्लेसमेंट। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। ये फार्मूला जिसको समझ में नहीं आ रहा वो इससे पहले वाला वीडियो देखे कि कैसे मैंने शॉर्टकट ट्रिक लगा के इसको 13.6 फटाक से जल्दी से इसको मैंने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है ना। ये काफ़ी पजलिंग होता है, थोड़ा बच्चों को दिक्कत होता था इसको।